मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने गुरुवार शाम 7 बजे जनता को संबोधित किया। अपने संबोधन में सीएम शिवराज ने कहा है कि वैक्सीनेशन 92% प्रथम डोज और 50% दूसरा डोज जनता को लग चुका है। इसके लिए उन्होंने काम करने वाले सभी लोगों को बधाई दी है। कोरोना को लेकर सीएम शिवराज ने कहा है कि कोरोना की स्थिति मध्य प्रदेश में स्थिर बनी हुई है। 47 जिले कोरोना मुक्त हुए हैं, फिर भी सावधानी की आवश्यकता है। असावधानी होने पर फिर से प्रतिबंध लगाया जा सकता है। बता दें कि 2 दिन पहले ही प्रदेश में कोरोना की स्थिति को देखते हुए शिवराज सरकार ने मध्य प्रदेश में सारे प्रतिबंध खत्म कर दिए थे। उन्होंने कहा था कि दिसंबर के अंत तक सब दूसरा डोज लगवा लें। 24 नवंबर को 1 दिसंबर को फिर वैक्सीनेशन महाअभियान की शुरुआत की जा रही है।
आज भी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, 7 पॉजिटिव प्रकरण आए हैं। एक्टिव केस कुल मिला के 79 पूरे प्रदेश में हैं। हमारे 47 जिलों में एक्टिव केस ही नहीं है। ऐसी परिस्थितियों में कल हमने फैसला किया कि कोविड-19 के दौरान लगाए गए सभी प्रतिबंधों को हम समाप्त करेंगे।